प्रदेश में लगातार कोरोना पॉजिटिवों की संख्या में इजाफा हो रहा है। राजस्थान में कोरोना का एक और मामला सामने आया है। Jhunjhunu में एक और कोरोना पॉजिटिव सामने आया है। Bhilwara में भी आज तिरपन वर्षीय महिला कोरोना पॉजिटिव मिली है। Bhilwara के बांगड़ अस्पताल में उपचार चल रहा था। अस्पताल में महिला की एंजियोप्लास्टी हुई थी। आपको बता दें कि अब तक Bhilwara में पच्चीस कोरोना पॉजिटिव सामने आ चुके हैं। प्रदेश में कोरोना पॉजिटिवों की संख्या अब छप्पन हो गई है। आपको बता दें प्रदेश में लगातार कोरोना पॉजिटिवों की संख्या में इजाफा देखने को मिल रहा है। अब तक Bhilwara में पच्चीस कोरोना पॉजिटिव सामने आ चुके हैं। प्रदेश में अब तक कोरोना पॉजिटिवों की संख्या छप्पन हो चुकी है। लगातार कोरोना पॉजिटिवों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है, जो एक चिंता का विषय है। लगातार कोरोना का ग्राफ बढ़ता जा रहा है। इस पर अधिक जानकारी के लिए हम आपको सीधे लिए चलते हैं हमारे न्यूज रूम, जहां पर हमारे संवाददाता लोकेश ओला मौजूद है। जी लोकेश, क्या कुछ अपडेट है प्रदेश को लेकर के? कोरोना के पॉजिटिव से लगातार बढ़ते जा रहे हैं। प्रदेश में छप्पन आंकड़ा पहुंच चुका है। एक और पॉजिटिव Jhunjhunu से मिला है।
जी बिल्कुल आशीष, बताना चाहूँगा कि पूरे देश में ही कोरोना का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है, उसी तरह राजस्थान में भी कोरोना का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है। राजस्थान में अब तक कुल छप्पन कोरोना के पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं, जो एक चिंता का विषय है। लगातार कोरोना जो मरीज है वो बढ़ते जा रहे हैं। Bhilwara में सबसे अधिक कोरोना के मरीज वो सामने आए हैं। अब तक कुल पच्चीस कोरोना के जो मरीज हैं वो सामने आ चुके हैं। इसमें भी चिंता की बात यह है कि जो अधिकतर जो मरीज हैं वो Bhilwara के बांगड़ अस्पताल के जो स्टाफ के कर्मचारी हैं वो सामने आए हैं, क्योंकि जिस तरह से पहला जो कोरोना का जो मरीज है वो Bhilwara के बांगड़ अस्पताल में मिला और उसी के बाद में लगातार कोरोना के जो पेशेंट है उनकी संख्या में इजाफा नजर आ रहा है।
जी
उसी तरह बात करें Jhunjhunu के, Jhunjhunu में भी अब तक सात कोरोना के जो पॉजिटिव मरीज हैं वो सामने आ चुके हैं। जो नया पॉजिटिव मरीज है वो भी विदेश से यात्रा करके ही Jhunjhunu पहुंचा था। और इसी तरह बात करें Jaipur की, तो Jaipur में अब तक दस कोरोना के पॉजिटिव मरीजों की संख्या आ चुकी है। साथ ही संदिग्ध मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है और इसी को देखते हुए शहर के चारदीवारी क्षेत्र में कर्फ्यू लगा दिया गया था। और जहां
जी लोकेश, जानना चाहेंगे कितने ऐसे रिपोर्ट्स हैं जो आना अभी बाकी हैं? प्रदेश में जितनी कोरोना संदिग्धों की रिपोर्ट भेजी गई थी, कितने सैंपल्स हैं जिनकी रिपोर्ट आना अभी बाकी है?
जी आशीष, बिल्कुल पाँच सौ अट्ठाईस सैंपल अभी ऐसे हैं जो केवल लिस्टिंग के जरिए जिस तरह से सूचना आई थी हमारे पास उसके अनुसार पाँच सौ अट्ठाईस सैंपलों की जांच होना भी बाकी है। और साथ ही साथ ऐसे ही नहीं, उसके बाद में कई यानी कि सैकड़ों सैंपल और लिए जा चुके हैं जो जिनकी भी रिपोर्ट यानी तैयार हो, हो रही है।
जी
देर रात तक एक और जो लिस्ट आएगी उसके तहत पता लगाया जा सकेगा कि कितने और पॉजिटिव सामने आए और कितने जो सैंपल है उनकी रिपोर्ट नेगेटिव हुई। लेकिन जिस तरह से जहाँ जहाँ पॉजिटिव मरीज सामने आ रहे हैं वहाँ के क्षेत्र में पूरे में कर्फ्यू लगाया जा रहा है और डोर टू डोर स्क्रीनिंग की जा रही है ताकि संदिग्ध मरीजों की जानकारी ली जाए, उनको आइसोलेट किया जाए। इसी तरह पूरे प्रदेश में एक लाख क्वारंटाइन बनाने के मुख्यमंत्री ने निर्देश दिए थे। उसी के तहत पचपन हजार के करीब जो क्वारंटाइन है वो तैयार हो चुके हैं। उसी तरह Jaipur जिले में भी दस हजार क्वारंटाइन बनाए जा रहे बनाए गए हैं ताकि जो संदिग्ध मरीज आए और उनके संपर्क में आने वालों को वहां पे शिफ्ट किया जा सके और जो कोरोना का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है उसको रोका जा सके। यही नहीं, चिकित्सा विभाग की ओर से लगातार स्क्रीनिंग के साथ साथ में जहां जहां कोरोना के जो पेशेंट आ रहे हैं वहां पर मॉनिटरिंग की जा रही है। इसी तरह जो प्रदेश के मेडिकल कॉलेज है वहां के जो नोडल अस्पताल है उनको उन्हीं में अब कोरोना के उपचार के लिए भी निर्देश दिए गए हैं ताकि इस संक्रमण को रोका जा सके। जो जिला अस्पताल है उनको भी संबंधित मेडिकल कॉलेज से अटैच किया जाएगा ताकि वहां पे सीधी मॉनिटरिंग हो और संबंधित जो जी
जी लोकेश, एक और जानकारी आपसे चाहेंगे कि प्रदेश में चाहे पूरे विश्व की अपन बात करें, इलाज में जुटे नर्सिंग कर्मी हो चाहे डॉक्टर्स हो, वो भी संक्रमित हो रहे हैं। तो प्रदेश में कोई ऐसा मामला आया है कि जो चिकित्सा सेवा में जुटा है वो भी संक्रमित हुआ है, कोरोना पॉजिटिव आया है?
जी आशीष, बिल्कुल अभी तक तो ऐसी कोई जानकारी नहीं आई, ना ही ऐसा कोई चिकित्सा विभाग में या फिर कोरोना के बचाव में जो कर्मचारी लगे हुए हैं वो कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, ऐसा अभी तक नहीं आया। लेकिन Bhilwara में जिस तरह से बांगड़ अस्पताल में पहला डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव मिला और उसके अंडर में जो भी कर्मचारी और जो पेशेंट आते थे वो कोरोना संक्रमित पाए गए। और उसी तरह एक बात और बताना चाहूँगा कि एस एम एस अस्पताल को कोरोना का नोडल अस्पताल बनाया गया है ताकि वहाँ पर सबसे अधिक जो कोरोना के पेशेंट है वो अभी भर्ती है और उसी तरह कर्मचारी भी बड़ी संख्या में है और कर्मचारियों के इस संक्रमण को देखते हुए ही एस एम एस अस्पताल और मेडिकल कॉलेज प्रशासन की ओर से एस एम एस अस्पताल के कॉटेज में और एस एम एस मेडिकल college में उन्हीं कर्मचारियों को वहां के रुकने के निर्देशित किया गया है। उनके यहाँ वहां रुकने की व्यवस्था की गई है ताकि कोरोना के संक्रमण से उनको बचाया जा सके।
जी
और इसी तरह चिकित्सा विभाग लगातार मॉनिटरिंग कर रहा है कि जो कर्मचारी चिकित्सा विभाग के कर्मचारी जो कोरोना के बचाव में लगे हुए हैं उनको किसी तरह की अनहोनी नहीं हो उनके साथ, उन सब चीज़ों को ध्यान।
बिल्कुल, जी बिल्कुल।